Good morning everyone, welcome to the class 24। So guys, यहाँ पे हम ना जो सीरीज है स्टैटिक gk वाली, जो हमारी बहुत पहले चला करती थी, जिसमें हमने शेड्यूल ट्राइब्स, जो फोक डांसेस हैं, क्लासिकल डांसेस हैं, वाद्य यंत्र हैं, वो सब कुछ कंप्लीट किया था। वही सीरीज जो है वो मैं फिर से शुरू कर रही हूँ, जिसमें आपके, अ, जो इस समय डेली इस समय आपके पास एक इंपॉर्टेंट gk का अपडेट आया करेगा, जो कि करंट से नहीं स्टैटिक से रिलेट होगा, लेकिन करंट में इसमें जो भी वर्तमान में जो भी कुछ इसमें बदलाव किए हो गए हैं वो सारे के सारे आपके आने वाले हैं। अगर मैं यहाँ पे रिजर्व्स जैसे वर्ड यूज करूँ तो रिजर्व्स यानी कि सिर्फ आज के लिए हम elephant reserve की बात कर रहे हैं, but tiger reserve, crocodile reserves, आपकी जितनी भी आईसीएमबी रिजर्व्स होते हैं, नेशनल पार्क्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, रामसर साइट्स हैं, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, आपके जितने भी भारत के मंदिर हैं या जितनी भी चीजें हैं भारत के अंदर, वेटलैंड्स हैं, जितने भी भारत के आर्द्र भूमि है, राइट, इन सबको हम इस सीरीज के अंदर इंक्लूड करने वाले हैं। मैं एक एक दिन में दो दो चीजें कवर करने की कोशिश करूंगी। आज स्टार्टिंग है इसलिए आज हम सिर्फ जो है ना Elephant Reserves की यहाँ पे बात करने वाले हैं। एक छोटा वीडियो पर इसमें आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। Exam ओरिएंटेड वीडियोस होंगे ये, आपको मैक्सिमम 10 से 12 मिनट की ये वीडियो होगी जिसमें आपको सब कुछ जो है वो समझ आने वाला है। देखिए, Elephant Reserves को शुरू करने से पहले सिंपल सी चीजें हैं जो अपने को याद रखनी है कि भारत जो एक, अ, अ, फ्लोरा एंड फौना के, अ, अगर हम मायने में देखें तो भारत एक इंपॉर्टेंट कंट्री बनता है जहाँ पे अच्छे खासे प्रोटेक्टेड एरियाज जो हैं वो रखे हुए हैं, जहाँ पे हम और एनिमल्स को जो है वो प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। ये प्रोटेक्शन इन सीटू भी होती है और एक्स सीटू भी होती है, यानी कि प्रोटेक्शन जो है वो आप इनके एनवायरमेंट में भी इनको प्रोवाइड करते हो, जिस एनवायरमेंट में ये रह रहे हैं उसको आप इन सीटू बोलते हो, और अगर आप इनको इनके नहीं, इनको निकाल के कहीं और ले जाके प्रोटेक्ट करो तो आप उसको एक्स सीटू बोलते हो। इसी इन सीटू और एक्स सीटू प्रोटेक्शन के अंदर अगर मैं भारत के टोटल, अ, एरिया की बात करूं तो वैसे area wise Bharat seventh largest है वर्ल्ड में, जो कि 2.4% जो है ना वो आपका टोटल एरिया जो है वो रख रहा है, जिसमें से 8.1 जो है वो टोटल बायोडाइवर्सिटी में से भारत जो है वो 17 मेगा डाइवर्सिटीज के साथ एक रिच कंट्री जो है फ्लोरा एंड फौना के मामले में क्या है आपका बना हुआ है। अगर हम प्रोटेक्शन एरिया की बात करें तो भारत के पास नेशनल पार्क सबसे इंपॉर्टेंट इन सीटू कंजर्वेशन के मामले में आपका काउंट किया जाता है। मतलब ओवरऑल अगर हम बोले सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, सारे नेशनल पार्क, सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, सारे टाइगर रिजर्व्स और elephant reserve, सब कुछ इंपॉर्टेंट है, बायोस्फीयर्स, वेटलैंड, लेकिन नेशनल पार्क की अपनी एक इंपॉर्टेंस होती है। आज की डेट में भारत के पास टोटल 106 नेशनल पार्क है, याद रखिएगा ये नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, this keep on changing. लेकिन आज जब आप ये वीडियो कर रहे हो तब आपके पास 106 जो है ना नेशनल पार्क लोकेटेड है, जिसमें से largest national park Hemis national park है, जो बहुत सारे exam में पूछा भी जाता है। स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क आपका साउथ बटन आइलैंड बोला जाता है। मरीन नेशनल पार्क जो है वो कच्छ नेशनल पार्क होता है। फ्लोटिंग नेशनल पार्क अकेला जो पूरी दुनिया का है वो कैबिल लेमजाओ नेशनल पार्क मणिपुर के अंदर लोकेटेड है। ये ऐसे कुछ डाटा जो है ना वो आपको मेरे साथ यहाँ पे पढ़ने हैं which actually will help you to understand the concept. अब इसी तरीके के डाटा जो आप पढ़ोगे उसमें क्या क्या होंगे, आपके वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 क्या कहता है, उसमें क्या क्या क्लॉज हैं, और उन्नीस सौ बहत्तर का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट था उसी के बेसिस पे ही आज आपके जो प्रोजेक्ट स्टार्ट किए जाते हैं वो यहाँ पे जैसे एलिफेंट प्रोजेक्ट है, टाइगर प्रोजेक्ट है, और भी कई सारे जो प्रोजेक्ट हैं वो इसी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट से किए जाते हैं, राइट। जितने भी आपके एस्टेब्लिश्ड प्रोटेक्टेड एरिया हैं, नेशनल पार्क है, सेंचुरीज हैं, बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, ये सारे के सारे इन सीटू कंजर्वेशन है। इसी सीरीज में हम ये पढ़ने वाले हैं। तो आज की सीरीज में हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे अपने Elephant Reserves की। देखिए अभी elephant reserve मैंने सबसे पहले क्यों पिक किया है ये टॉपिक, क्योंकि भाई अभी अभी रिसेंटली आपका थर्टी थर्ड elephant reserve यानी कि तैंतीसवां elephant reserve जो है वो अभी इस्टेब्लिश कर दिया गया है। है कौन सा? तराई elephant reserve करके याद रखिए, जो कि आपके उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको यहीं से बनेगा कि टोटल मिला के भारत के अंदर Elephant Reserves की संख्या कितनी है, तो आपको तैंतीस लिखनी है, थर्टी थ्री लिखनी है, और सबसे लेटेस्ट कौन सा है तो तराई elephant reserve जो कि उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। अब आपको पता नहीं मतलब हम कौन सा जमाने में हमने elephant reserve लर्न किया होगा, आप में से किसी को टोटल संख्या या सोलह सत्रह तक ही याद होंगे, पर ये वाला डाटा याद रखें, इस डाटा के हिसाब से आपके थर्टी थ्री elephant reserve हो चुके हैं। लास्ट जो चार पांच Elephant Reserves हैं उनका आप नाम याद रखोगे, जिसमें ट्वेंटी नाइन्थ elephant reserve आपका दांदेली elephant reserve है, आपका थर्टीएथ elephant reserve जो है वो सिंहपन है, थर्टी फर्स्ट elephant reserve जो है वो लेमरू elephant reserve है, थर्टी सेकेंड elephant reserve जो है अगस्त्यमलाई elephant reserve जो कि तमिलनाडु के अंदर आपका सिचुएटेड है, राइट। अभी लेटेस्ट वाला जो है वो उत्तर प्रदेश के अंदर लोकेटेड है। यहीं पे याद रखिए कि प्रोजेक्ट एलिफेंट सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा नाइनटीन नाइंटी टू में शुरू किया गया था, जहां पे एलिफेंट्स की प्रोटेक्शन की बात की गई थी। आपको हाल ही फिलहाल या फिर थोड़ा सा मेरे ख्याल दो तीन साल हुए होंगे, जहाँ पे केरला में पटाखा जो है वो रख दिया था सूंड में एलिफेंट की, जिससे वो उसकी डेथ हो गई। जो केरला का था ये पूरा इंसिडेंट, जहाँ पे लोगों के द्वारा ये बोला गया था कि ऐसा नोइंगली नहीं किया गया था, जो एलिफेंट था वो उनकी फसलें खराब कर रहा था, उसकी वजह से वहां पे वो बस उनको डराने के लिए रखे जाते, पर एलिफेंट ने खुद से उसको कंज्यूम किया। तो बहुत बवाल मचा था, बड़े लेवल पे जो है वो प्रोटेक्शन राइट्स या एनिमल प्रोटेक्शन राइट्स के लोग आए थे। तो हर एक जानवर को प्रोटेक्ट करना उसके इकोसिस्टम में, इकोसिस्टम को मेंटेन करने के लिए जरूरी है। नाइनटीन नाइंटी टू में कंजर्वेशन ऑफ एलिफेंट स्टार्ट हो गया था। अब आप याद रखिए कि भाई अगर ये स्टार्ट हुआ है तो इसका मतलब भारत के अंदर ऑलरेडी भारत के अंदर दुनिया के 60% एलिफेंट, 80% टाइगर जो है वो भारत के अंदर मौजूद हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, याद रखिए। दुनिया में जितने एलिफेंट्स हैं उसके 60% एलिफेंट सिर्फ भारत के अंदर है। दुनिया में जितने टाइगर हैं उसमें 80% टाइगर जो है वो भारत के अंदर है। इसीलिए टाइगर्स और एलिफेंट पे खासा जोर जो है वो दिया जा रहा है। एलिफेंट का ये प्रोजेक्ट जो है वो हाथियों की स्पेशल जो आपकी जो देखभाल है उसके लिए किया गया था और कई सारे हाथियों के सेंटर्स भी खोले गए थे, जैसे मथुरा जो कि उत्तर प्रदेश के अंदर लोकेटेड है, वहां पे हाथियों का एक रिहेबिलिटेशन या उनकी जो देखभाल करने का सेंटर जो है वो खोला गया है। उसी तरीके से आपके देश भर में जो एलिफेंट्स को प्रोटेक्शन करने की बात है वो मेडिकल पर्पसेज या मेडिकल लेवल पे भी किया जा रहा है। भारत सरकार ने 2010 में इसको राष्ट्रीय धरोहर पशु घोषित किया था, नेशनल हेरिटेज एनिमल। याद रखिए आपका एलिफेंट जो है ना, जैसे टाइगर जो है वो नेशनल एनिमल है आपका ना, उसी तरीके से एलिफेंट जो है वो नेशनल हेरिटेज एनिमल है। 2010 में इसको रिप्रेजेंट किया गया। जो वर्ल्ड में टाइगर पाए जाते हैं वो तीन तरीके के हैं, African bush elephant, African forest elephant और एशियन एलिफेंट। तो भारत के अंदर जो है वो एशियन एलिफेंट है। सबसे भारी भरकम जो एलिफेंट होता है ना वो अफ्रीकन बस एलिफेंट होता है। अफ्रीकन बस एलिफेंट तकरीबन तकरीबन 500 छोटे एशियन एलिफेंट के बराबर उसका वजन होता है। बहुत भारी भरकम ये बोले जाते हैं और हमारे यहाँ जो पाए जाते हैं वो एशियन एलिफेंट पाए जाते हैं। आपकी जो रिपोर्ट्स हैं वो 2017 में एक रिपोर्ट आई थी जो कि पब्लिश हुई 2019 में, दो साल लग जाते हैं। आपका वही वाला हाल है, भारत का सेंसस सिस्टम है, 2021 वाला जो सेंसस है वो शुरू हो गया है, लेकिन उसकी जो रिपोर्ट है वो आपकी 2024 तक आएगी। तो अकॉर्डिंग टू द एरिया बहुत बड़ा कंट्री है भाई भारत अपने आप में, तो ये रिपोर्ट जारी करने में टाइम लग जाता है। जो एलिफेंट रिपोर्ट थी, एलिफेंट कंजर्वेशन रिपोर्ट थी, वो 2017 में शुरू की गई थी और उसका डेटा आया था 2019 में। उसी तरीके से अभी ये रिपोर्ट जो है वो हर चार साल में आपकी आइडेंटिफाई की जाती है। तो अभी ये रिपोर्ट जो है चार नहीं पांच साल, पांच साल में आइडेंटिफाई की जाती है। तो 2022 में फिर से एलिफेंट जो है ना उसकी कंजर्वेशन या उसकी जो रिपोर्ट है वो बनना शुरू हो गई है, इसलिए भी एग्जाम में के लिए इंपॉर्टेंट है ना। अब आपकी 2017 की जो रिपोर्ट थी उसके हिसाब से भारत में तीन राज्य ऐसे थे जिसमें सबसे ज्यादा एलिफेंट्स की संख्या पाई गई थी। अच्छा, उस 2017 की रिपोर्ट जो 19 में पब्लिश हुई थी वहां पे एलिफेंट्स की कुछ संख्या जो थी वो 29,964 लिखी गई थी कि उस समय यानी कि 2017 से डाटा लेना शुरू हुआ, दो हज़ार डाटा उन्नीस में, 2019 में डेटा पब्लिश हुआ और एलिफेंट्स की संख्या थी 29964, राइट, 29964। मैं आपको बता दूं एक प्राइवेट कंपनी के द्वारा ये डेटा जो है वो अभी हाल ही फिलहाल 2021 में जो रिपोर्ट किया गया था उसमें जो एलिफेंट्स की संख्या बताई गई थी वो बत्तीस हजार के आसपास थी या बत्तीस हजार से ज्यादा थी। तो जब आपके पास 2022 के बाद 2024 में डेटा आएगा तो एलिफेंट्स की संख्या भारत के अंदर तकरीबन जो है वो पैंतीस हजार हो चुकी होगी, अगर ग्रोथ यही रहता है। अब इसी ग्रोथ में या इसी टोटल जो एलिफेंट्स की संख्या है उसमें से आपका कर्नाटका जो है वो बिल्कुल नंबर वन पे आता है। कर्नाटका के अंदर भारत में सबसे ज्यादा हाथी जो है वो पाए जाते हैं, छह हजार उनतालीस, ए, छह हजार उनचास, फोर्टी नाइन, ठीक है, six thousand forty nine elephant. Assam जो है वो पांच सात एक नौ हाथियों के साथ दूसरे नंबर पे है असम में एलिफेंट्स करना। अब देखो कर्नाटका और असम एकदम अपोजिट जगह पे लोकेटेड है। कर्नाटका आपका भारत का सदर्न पार्ट बोला जाता है, जबकि असम जो है वो नॉर्थ ईस्ट पार्ट बोला जाता है, है ना। केरल की अगर मैं बात करूं तो केरल के अंदर तीन हजार चौवन हाथी जो है वो मौजूद है। इसी पार्ट में हम पहले Elephant Reserve की बात कर लेते हैं। दो हज़ार उन्नीस सौ, नाइनटीन नाइनटी टू में जब एलिफेंट कंजर्वेशन प्रोजेक्ट बनाया गया था तो 2001 के अंदर भारत के अंदर पहला जो Elephant Reserve जो है ना उसको यहाँ पे बनाया गया था, जिसमें से सिंहभूम Elephant Reserve जो है वो भारत का पहला सिंहभूम हाथी रिजर्व के नाम से जाना जाता है। और ये पूरा एरिया आप याद रखिएगा, यहाँ से इस क्वेश्चन में कई बार एरिया जो है वो पूछ लिया गया है। ये एलिफेंट प्रोजेक्ट जो है उसमें पहली बार इसको शामिल किया गया था और सबसे इंपॉर्टेंट जो है ये बोला जाता है। अगर हम यहाँ पे नोटिफाइड Elephant Reserves की बात करें तो टोटल मिला के आपके पास जो 33 Elephant Reserves हैं उनको आप उनकी स्टेट के हिसाब से लर्न करिएगा। जैसे शिवालिक Elephant Reserve आपके उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। जोन वाइज जो है वो एलिफेंट्स को कैटेगराइज किया जाता है कि किस जोन में आपका ये एलिफेंट आ रहा है, ताकि हम वहाँ की जो, जो लोकेशंस हैं, जो एनवायरमेंट है, जो एरिया है उसको एक बार देख सकें। Shivalik elephant reserve, Uttar Pradesh elephant reserve Uttar Pradesh में ही होगा। मयूर झरना वेस्ट बंगाल के अंदर मयूर झरना लिखा हुआ है, मयूर भम और मयूर झरना याद रखिएगा। सिंहभम जो आपका पहला Elephant Reserve है वो आज के झारखंड के अंदर आपका लोकेटेड है, राइट। मयूरभंज उड़ीसा के अंदर है, महानदी जो है उड़ीसा के अंदर, संबलपुर उड़ीसा के अंदर, लेमरू छत्तीसगढ़, बादल कोल आपके छत्तीसगढ़ के अंदर, Kameng elephant reserve Arunachal Pradesh, Sonitpur elephant reserve Assam, Dihing Patkai elephant reserve Assam, south Arunachal elephant reserve Arunachal Pradesh, Kaziranga, Dhansiri और चिरांग रिपु, ये सारे के सारे असम के अंदर। असम के अंदर आपके टोटल मिला के पांच Elephant Reserve जो है वो आज के डेट में याद रख लीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। आपको Elephant Reserve दिया जाएगा, स्टेट पूछी होगी, स्टेट दी होगी, Elephant Reserve पूछा जाएगा, ऐसे क्वेश्चन बनेंगे। इंत का इन इंतंकी elephant reserve नागालैंड के अंदर, eastern Dooars elephant reserve West Bengal में, गारो हिल्स मेघालय के अंदर, मैसूर elephant reserve कर्नाटक के अंदर, वायनाड, वायनाड आपको याद ही होगा, वायनाड केरला के लिए, और यहाँ पे से सीट जो है वो कई पॉलिटिशियंस अभी हाल ही फिलहाल लड़े हैं, तो केरला के अंदर आपका वायनाड करके भी याद रखें। केरला के अंदर नीलांबर याद रख लीजिए, कोयम्बटूर तमिल, कोयम्बटूर elephant reserve तमिलनाडु में, Nilgiri elephant reserve Tamil Nadu, Rayala elephant reserve Andhra Pradesh के अंदर, अन्नामलाई elephant reserve तमिलनाडु, अन्नामुडई, अब देखो ये दोनों याद रखिएगा, अन्नामलाई पूछेंगे तो तमिलनाडु लिखना है और अन्नामुडी लिखेंगे तो आप केरला लिखिए। पेरियार elephant reserve केरला हो गया, Srivilliputhur Tamil Nadu, Dandeli elephant reserve Karnataka, Singpam, Singpan, Singpan elephant reserve Nagaland के अंदर, अगस्त्यमलाई elephant reserve तमिलनाडु, और आपका लेटेस्ट अभी अभी ये सारे आपके सीरीज में है ना, तराई के अंदर। तो तराई एलिफेंट, तराई क्षेत्र किसको बोलते हैं? तराई जो पानी वाला जो क्षेत्र होता है ना, थोड़ा सा लोअर एरिया जो होता है जहाँ पे गंगेटिक वाटर आता है, गंगा का पानी आता है, उसके लिए भी तराई वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। तो तराई elephant reserve आपके उत्तर प्रदेश के अंदर। तो ये इतना डेटा जो है वो आप एसएससी बैंकिंग स्टेट सर्विसेज के लिए आप पढ़ लो। आप थोड़ा सा पहले आप इनिशियल फेज में इसको लर्न करो, मैं बाद में जब कभी आगे elephant reserve फिर से पढ़ाऊंगी तो एरिया वाइज उनका कितना एरिया है, कैसे कहाँ पे क्या प्रोटेक्शन दी जाती है, कि, किस जगह पे एलिफेंट्स मल्टीप्लाई कर रहे हैं, किस पे कम हो रहे हैं, वो आपके नेक्स्ट वीडियो में आएगा। बहरहाल अभी हम सारा पार्ट कंप्लीट करेंगे। Tiger reserve, crocodile, biosphere, Ramsar sites, आपकी जितनी भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, टेम्पल्स हो गए, आर्ट एंड कल्चर हो गया, music, folk, dance, tribe, schedule caste, ये सब कुछ जो है वो आपके इसी सीरीज में इंक्लूड यहाँ पे होने लग जाएगा। अपार्ट फ्रॉम इट आप मेरी साइंस की क्लासेस class24 पे जाके देख सकते हो, एसएससी जीडी class24 पे आज की डेट में यानी कि 15 नवंबर को 25% CD25 कोड लगा के आपको मिल जाएगा। सारे कोर्सेज आप एनरोल कर सकते हो और इस वीडियो को डेली यूट्यूब के इसी चैनल पे class24 पे देखते रहिएगा। Within a fraction of, uh, days कह लीजिए आपका सारा पोर्शन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा gk से related. Thank you so much.